तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा, अगर आप भी अपने mobile फ़ोन के अंदर आप OneDrive आप ओपन करना चाहते हैं, यूज करना चाहते हैं, अगर आपके भी mobile फ़ोन के अंदर आपको OneDrive देखने को मिल गया है और आपके mobile फ़ोन के अंदर है तो आप इसे कैसे यूज कर सकते हैं, इसका क्या काम होता है। और ये आपको देखने को मिलेगा माइक्रोसॉफ्ट से रिलेटेड होता है, यानी कि ये माइक्रोसॉफ्ट का एक सिस्टम होता है और इसके अंदर आप अपना सारा डेटा आप स्टोर करके रख सकते हैं। कैसे आप रख सकते हैं वो भी मैं आपको यहाँ पे सिखाऊंगा और इसके अंदर कैसे आप डेटा upload करेंगे और ये आपको कैसे उपयोगी है आपके लिए, कैसे आपके लिए ये यूजफुल है, पूरा डिटेल्स में मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं आप OneDrive को कैसे यूज कर सकते हैं और इसका क्या काम होता है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं इसका काम क्या होता है। इसका काम यह होता है कि आप अपना सारा का सारा डेटा आप स्टोर करके अपने OneDrive में रख सकते हैं, यानी कि OneDrive में रख सकते हैं। इसके अंदर रखने से यह होता है कि आपका जितना सारा डेटा है वो आपका ऑनलाइन हमेशा इंटर, इंटरनेट पे आपका यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा, यानी कि अपलोड हो जाएगा और उसे आप कहीं पर भी एक्सेस कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप यहाँ पे अपना कोई भी फोटो, वीडियो, डॉक्यूमेंट्स अपने एसडी कार्ड में या आप अपने पेन ड्राइव में रखेंगे तो आपका एसडी कार्ड आपका खराब हो सकता है, आपका पेन ड्राइव खराब हो सकता है। बट यहाँ पे आप कोई भी डेटा upload कर देंगे, अपना यहाँ पे सेव कर देंगे तो वो आपका हमेशा सेव हो जाएगा और उस डेटा को आपका कोई भी देख नहीं सकता सिर्फ आपके सिवाय। और उस डेटा को आप कहीं पर भी देख सकते हैं, आप अपने इस mobile फ़ोन से या आप अपने कंप्यूटर से या आप दूसरा mobile फ़ोन लेंगे उसके अंदर भी आप सारा अपना डेटा देख सकते हैं। यानी कि इसका मतलब ये है कि आपको अपने डेटा को अपने साथ लेके नहीं चलना पड़ेगा, कहीं पर भी जाएंगे और वहीं पर आप अपने डेटा को एक्सेस कर सकते हैं। आप यहाँ पे आप इसको यानी कि एग्जांपल के तौर पे आप ये इस तरह से समझ सकते हैं, जैसे आपके mobile फ़ोन के अंदर आपको OneDrive दिया जाता है, यहाँ पे देखने को मिलेगा एक ड्राइव दिया जाता है और इसके अंदर आपको पंद्रह जीबी स्टोरेज बिल्कुल फ्री दिया जाता है और इसके अंदर भी आप यहाँ पे बहुत सारा डेटा आप स्टोर करके रख सकते हैं। जैसे हम आपको दिखाते हैं, यहाँ पे मैंने अपना बहुत सारा डेटा स्टोर करके रखा है। जैसा यहाँ पे देखने को मिलेगा, यहाँ पे हमारा बहुत सारा डेटा यहाँ पे अपलोड है। यहाँ पे हमारा डॉक्यूमेंट्स हो गया, हमारा डॉक्यूमेंट्स इमेज हो गया, तो यहाँ पे मैंने अपलोड करके रखा है। उसी प्रकार आपको एक OneDrive दिया जाता है और इसके अंदर भी आप यहाँ पे डेटा स्टोर करके रख सकते हैं। तो अब यहाँ पे आपको पता चल गया कि OneDrive का काम क्या होता है। अब बात करते हैं इसके अंदर डेटा upload कैसे करेंगे और इसके अंदर जो आपका डेटा upload होगा वो आपको देखने को कैसे मिलेगा। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको इसे ओपन करना है। जैसे आप इसे ओपन करेंगे आपके सामने इस तरह का ओपन होकर आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा लॉगिन करने का ऑप्शन या आपको एक नया अकाउंट बनाने का ऑप्शन। तो आपको यहाँ पे अपना एक अकाउंट बना लेना है अपने ईमेल आईडी से या आपको अपने mobile नंबर से, और आपको यहाँ पे एक पासवर्ड बना लेना है और आपके सामने इस तरह का ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा हमारा यहाँ पे अकाउंट बन चुका है और हमारा यहाँ पे अकाउंट हमें देखने को मिल रहा है। उसी प्रकार यहाँ पे आपका भी अकाउंट आपका देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं इसके अंदर डेटा कैसे upload करते हैं। तो यहाँ पे हम आपको दिखाते हैं, यहाँ पे मिलेगा आपको फाइल, सारी आपकी फाइल यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी। यहाँ पे आपको शेयर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। अगर आप यहाँ पे किसी भी फाइल को आप शेयर करेंगे तो वो यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी और यहाँ पे आपकी सारी फोटोज आपको देखने को मिल जाएंगी, जितनी सारी फोटो यहाँ पे आपने अपलोड करके रखी होंगी। तो यहाँ पे देखने को मिलेगा हमारे पास यहाँ पे बहुत सारा फोटो है और यहाँ पे हमारा सभी सारा का सारा फोटो यहाँ पे अभी ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे कुछ समय का यहाँ पे वेट करना पड़ेगा हमें। तो यहाँ पे हमारा यहाँ पे सारा का सारा फोटो अभी यहाँ पे वेट करने के बाद हमारा डाउनलोड हो जाएगा। तो देखने को मिलेगा यहाँ पे हमारा सारा फोटो यहाँ पे आ चुका है। तो आप इस फोटो और इस डॉक्यूमेंट्स को कहीं पर भी आप एक्सेस कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसमें अपलोड कैसे करते हैं। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ से आपको बैक करना है और फाइल पे क्लिक करना है। जैसे आप फाइल पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको मिल जाएगा प्लस का आइकन, आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे आप प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको मिलेगा क्रिएट फोल्डर। अगर आप यहाँ पे फोल्डर बनाना चाहते हैं तो फोल्डर बना सकते हैं, नहीं तो आप अपलोड करना चाहते हैं तो आपको करना क्या है, यहाँ पे देखने को मिलेगा अपलोड का ऑप्शन, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ से आपका फाइल ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ से आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है, यहाँ से आपको इमेजेस पे क्लिक करना है और जितने सारे आपके mobile फोन के अंदर फोल्डर होंगे वो सारे यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ से आप जिस फोटो को आप अपलोड करना चाहते हैं उस फोटो को आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे देखने को मिलेगा हमारे पास बहुत सारा फोटो है और यहाँ से मैं एक फोटो को अपलोड करना चाहता हूँ तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ और हमारे पास ये फोटो है, इसे मैं अपलोड करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे देखने को मिलेगा हमारा फोटो अपलोड हो चुका है। अब ये हमारा फोटो अपलोड हो चुका है, यहाँ पे हमें देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं अगर आप इसे किसी फोल्डर के अंदर रखना चाहते हैं तो आपको इस पर लॉन्ग प्रेस करना है। यहाँ पे देखने को मिलेगा टिक लग चुका है और उसके बाद यहाँ से आपको देखने को मिलेगा थ्री डॉट, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा रिमूव करने का ऑप्शन। तो यहाँ पे देखने को मिलेगा मूव, आपको इस पे क्लिक करना है और जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे उस फोटो को आप कहाँ पे रखना चाहते हैं तो आप मैं यहाँ पे पिक्चर वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ, यानी कि फोल्डर के अंदर रखना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे कैमरे वाले रोल पे क्लिक करता हूँ और इसके अंदर इस फोटो को सेव करना चाहता हूँ तो यहाँ से आपको मूव हेयर पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक कर देंगे यहाँ से आपका वो फोटो वो वीडियो आपका यहाँ पे उस फोल्डर के अंदर ऐड हो जाएगा। अब यहाँ से मैं आपको दिखाता हूँ पिक्चर फोल्डर ओपन करके और यहाँ पे मैं कैमरे रोल पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे हमारा वही फोटो हमें देखने को मिल जाएगा। तो अब बात हो गई कि आप इसमें डाटा अपना अपलोड कैसे कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, अगर इसके अंदर आप यहाँ पे ऑटो अपना डेटा अपलोड करना चाहते हैं, आपका डेटा आपको अपलोड ना करना पड़े और सारा डेटा यहाँ पे अपलोड हो जाए, तो इसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ से आपको देखने को मिलेगा मी वाला ऑप्शन, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, आपको देखने को मिलेगा सेटिंग्स, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे मिलेगा आपको कैमरा अपलोड का एक ऑप्शन, आपको इस पे क्लिक करना है और जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे यहाँ से आपको इस सेटिंग को इनेबल कर देना है और यहाँ से आपको अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद ये यहाँ से आपका ऑन हो जाएगा। ऑन होने के बाद क्या होगा कि आपके कैमरे से कोई भी फोटो आप क्लिक करेंगे वो यहाँ पे ऑटोमेटिक अपलोड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से आपको नीचे आना है और यहाँ पे देखने को मिल जाएगा आपको ऑर्गेनाइजेशन, यहाँ पे श्योर का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलेगा, आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सारे आपके फोल्डर आपको देखने को मिल जाएंगे। जिस फोल्डर को आप यहाँ पे अपलोड करना चाहते हैं, जैसे हमारे पास एक पीडीएफ का फोल्डर है, डाउनलोड का फोल्डर है, व्हाट्सएप का फोल्डर है, इंस्टाग्राम का है, री स्टोर का है, इंस्टाग्राम का है, यानी कि जितने सारे फोल्डर हैं आपके पास उनमें से किसी भी फोल्डर को आप यहाँ पे अपलोड करना चाहते हैं और एक एक आप फोटो अपलोड नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ से आपको टिक लगा देना है और उसके बाद सारा का सारा फोल्डर वो यहाँ पे अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। अगर यहाँ पे आप अपलोड नहीं करना चाहते हैं फोल्डर को तो यहाँ से आपको यहाँ पे अनटिक कर देना। जैसे आप अनटिक कर देंगे उसके बाद कोई भी फोल्डर यहाँ से आपका अपलोड नहीं होगा, सिर्फ आपके कैमरे का फोटो यहाँ पे अपलोड होगा। तो ऐसे आप यहाँ पे इस सारी के सारी सेटिंग को मैनेज कर सकते हैं और इस तरह से आप अपने mobile फोन के अंदर आप OneDrive को आप यूज कर सकते हैं। और ऐसे आप अपने mobile फ़ोन के अंदर आप OneDrive को यूज करने के बाद इसके अंदर अपना सारा डेटा अपलोड कर सकते हैं और अपने डेटा को आप यहाँ पे सुरक्षित रख सकते हैं। तो मैं आशा करूंगा आज आपको पता चल गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।